प्यार से कहिए निरंकार। सत्संगत एक साल हो गया, अब ध्यान नहीं आ रहा कि वो 36 सालों का जिक्र करें या इस एक साल का जिक्र करें। सत्संगत बार-बार एक शब्द हम यहाँ पर सुन रहे हैं जिसको समर्पण दिवस हम कह रहे हैं। इसमें जो विषय है, जो मूल है, वो मैं हूँ। आओ हम समर्पण करें, ये तो सब्जेक्ट ही गलत है। मुझे समर्पण करना है। भक्ति की बात यदि कर रहे हैं, कहने वाला अपने लिए कर रहा है, सुनने वाला अपने लिए कर रहा है। आओ हम मिलके समर्पण करें, आओ हमारे से जो गलतियां हुई हम ना करें। मैं गलतियों में कहाँ शुमार हूँ? बात तो मेरी है कि औरों ने क्या किया क्या नहीं किया वो आप जाने। जब सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने ये कहा कि दास जो करना चाहता था वो दास कर नहीं पाया, और उसी बात को सतगुरु माता जी ने बख्शिश की। इन्होंने कहा कि वहां तो कोई कमी नहीं थी, कमी तो इधर इससे ही थी। अब जब कमी की बात आती है तो नज़रें बहुत दूर दूर जाती हैं सत्संगत, और जबकि जानी सिर्फ अपने तक चाहिए, ज़्यादा दूर की नज़र नहीं चाहिए कमियों के लिए, ये नज़दीक की नज़र चाहिए। सुधार के लिए कहीं बहुत दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, वो मेरा ना तो मेरे दायरे में आता है और ना ही मेरा हक बनता है। मेरी ज़िंदगी की, मेरी भक्ति की शुरुआत मुझसे है और उसका ख़त्म होना भी सिर्फ मुझसे है। मैं ऐसे ही सहज में बहुत लोगों को शामिल कर लेता हूँ जिससे कि इसका इफ़ेक्ट थोड़ा सा नलीफाई हो जाए। देखो जी हमने कितनी गलतियां की, छोड़ देते हैं हमको। यहाँ बात मेरी है, ज्ञान मुझे मिला है।
भक्ति की अपेक्षा मेरे से है, करुणा दया के सागर ने ये अपेक्षा मुझसे की थी और मैं बाकियों का नाम लेकर खुद को दरकिनार करना चाहता हूं, यह उचित नहीं है। सत्संगत 36 सालों का जिक्र हम एक तरफ सुन रहे हैं और जब आज साल के बाद हम सब यहाँ पर हैं, कोई चीज़ जब एक फिक्स समय के बाद होती है, कोई ना कोई कारण होता है। Why why after so much time? अगर फाइनेंशियल ईयर की भी बात करते हैं तो कि एक वो फाइनेंशियल ईयर है, उसके बाद वो बैलेंस शीट्स बनती हैं, असेसमेंट्स होती हैं, सब कुछ होता है। दास वहां से शुरू करना चाहेगा अपने मन के भाव। 13 तारीख से लेकर 17 तारीख तक का जो समय है वो मुझे सारी जिंदगी भूलना नहीं चाहिए। भक्ति में दो शब्द बहुत जरूरी हैं जो मुझे कभी नहीं भूलने चाहिए। एक है भय और एक है भाव। ये दोनों चीजें बहुत जरूरी हैं। जहां गुरु का भय खत्म हुआ वहां भक्ति वाला भाव खत्म हो गया, क्योंकि भक्ति सिर्फ और सिर्फ सतगुरु का एक आशीर्वाद है। जहां गुरु का भय खत्म वहां भक्ति वाला भाव खत्म। फिर एक्सप्रेशंस हो सकते हैं कि आइए हम नाच कर, गा कर, खुशी मनाकर अपने मुर्शिद को रिझाएं। हम ये कर लेते हैं, बाबा जी मैं ये कर लेता हूं, बाबा जी मेरी बात पे खुश हो गए हैं। सब कुछ मैं करता रहा, सब कुछ मैं करता रहा, लेकिन एक्सप्रेशन से मैं भाव को पकड़ना चाहता था, वो तो जर्नी ही उल्टी हो गई। बात तो है कि भाव से कुछ एक्सप्रेस होना था, वो भक्ति वाला भाव बीच में से गायब, बाकी सब का सब मेरा चल रहा था, तो भक्ति वाला रस कहां से आएगा? कल शाम को सत्संगत एक महात्मा ने यहां पर बात की, कहने लगे ऐसा लग रहा है कि भक्ति बड़ी धीमी सी हो गई है, भक्ति बड़ी हल्की सी लग रही है। तो साथ बैठे महात्मा ने कहा नहीं, इट इज अ रिफ्रेश, कि आप सोचो, इस बात पर ध्यान दो कि ज्ञान एक अलग बात है, भक्ति एक पूरा जीवन है, और इन दोनों को यदि कोई मिलाकर रख सकता है वो सिर्फ और सिर्फ सतगुरु रख सकता है।
और कोई नहीं रख सकता। चाहे किसी ने पीनी हो उसको बोल दें कि आप एक चम्मच चीनी खा लो और पत्ती भी खा लो, दूध भी खा लो, पानी भी पी लो और हिलना शुरू हो जाओ, चाय हो गई, ऐसा नहीं होता। There is a process. सतगुरु ही केवल भक्ति का दाता है, ये ही दे सकता है। जैसे हम कहते हैं एक वो घुट्टी, वो सिर्फ और सिर्फ सतगुरु देता है। तेरह तारीख से सत्रह तारीख का सफर मुझे याद रखना चाहिए। और ये हालत सत्संग ठीक बिल्कुल वैसी है मेरी कि एक तरफ वो सफर है तेरह से सत्रह के बीच का, कि एक इंसान भूख से परेशान, बुरा हाल, कि कुछ खाने को मिल जाए, कुछ खाने को मिल जाए। और जब सत्रह तारीख को मुझे कुछ खाने को मिल जाता है, अट्ठारह तारीख से उन्नीस तारीख से फिर मैं कहता हूं नहीं मुझे चाइनीज कुजीन चाहिए, नहीं मुझे इंडियन कुजीन चाहिए, नहीं मुझे ये खाना है। पहले तो मिल ही नहीं रहा था। एक पल लगा मुझे, जहां ये दयाल हुए, then again I have got to back to square one. मेरी आदतें फिर शुरू होने लगी। ये बात मुझे स्वीकार करनी होगी कि आज ये पंडाल सिर्फ और सिर्फ सतगुरु की देन है। आज यहां पर मेरा पहुंचना, आज यहां पर खड़े होकर ये बात कहना, आज जीवन में इस प्रभु का एहसास रहना, ये सिर्फ और सिर्फ सतगुरु की देन है। मेरे की गई सेवा, मेरा किया गया स्मरण कहां था सत्संगत तेरह और सत्रह के बीच में, कहां था? अक्सर हम सुनते सुनते आए हैं कि भगत के बस में भगवान, लेकिन देखें सत्संगत भगत बनाया किसने? सतगुरु आया तो भक्ति आई तो भगत बना, तो भगत में बस में भगवान कैसे हुआ? अरे भगवान ने खुद को अर्पित किया, चलो मैं हो जाता हूं, और भक्त कहने लगा ये मेरे बस में है। ये जो अर्पण है, ये जो समर्पण है, सिर्फ और सिर्फ सतगुरु का होता है। सिर्फ और सिर्फ ये सतगुरु की देन होती है। सिर्फ और सिर्फ सतगुरु ही अपने आप को पूरी तरह से साधारण बना देता है। और बस इनके उस खेल में मैं भूल जाता हूं कि इनका वजूद कुछ और है। ये पूरी तरह से कोशिश करते हैं। विवेक शौक जी अक्सर वो बात सुनाते थे कि अक्सर ऐसा देखा जाता है जब कहीं ट्रैफिक सिग्नल पे जाते हैं, कहीं जाते हैं, तो वो जो सड़क पर इस तरह से पैसे मांगते हैं तो वो जो उसके पास कम पैसे होते हैं वो दे देता है, जिसके पास ज़्यादा पैसे होते हैं वो नहीं देता। क्या कारण है? वो कहने लगे साधारण सी बात है कि वो अपनी गरीबी छुपाना चाहता है और वो अपनी अमीरी छुपाना चाहता है। ये लाख कोशिश करते हैं सत्संगत। इन्हीं का एक फरमान सत्संगत दोहराते हैं। सतगुरु माता जी ने कहा कि बाबा हरदेव सिंह जी महाराज छत्तीस बरस तक कमांडमेंट्स देते रहे, आदेश देते रहे, और मैं वो सुझाव समझता रहा। ये सत्संगत 13 मई तक की बात है, तो क्या ऐसा नहीं हो जाना चाहिए कि 17 मई के बाद जो इनका कुछ भी कहना है सत्संगत वो मेरी जिंदगी का आधार ही बन जाए? क्यों मैं उस यात्रा को दोबारा से शुरू करूं जो इन्होंने कहा कि मेरे से वहां गलती हुई है, डोंट गो that way, उस रास्ते मत जाना, इन्होंने मुझे समझाया। क्या 17 मई के बाद, 17 मई से पहले जैसे जैसे गुरसिख रूप में इन्होंने मुझे प्यार दिया, ममता दी, करुणा दी, वो सब एक तरफ है, वो भरपूर है। क्या 17 मई के बाद पूरी तरह से मुझे इनके आगे नस्तक नतमस्तक नहीं हो जाना चाहिए कि नहीं, आपने जो कहा, जो अब आपने कहना शुरू किया, ये मेरी जिंदगी का आधार है। नहीं तो सत्संगत शिक्षाएं ही मैं लेता रह जाऊंगा, उनको अमल कब करूंगा? अमल करने के लिए भी तो यही जिंदगी है, इसी में करना है। यदि मैं यहां पर भक्ति की, सेवा की, सत्संग की, सुमरन की, प्रभु के एहसास की बातें सुनता हूं, तो इसको इस्तेमाल करने के लिए कोई दूसरी लाइफ नहीं मिलने वाली, इसी जिंदगी में करना पड़ेगा। और आज सत्संगत जो ये मुझे कह रहे हैं, जो ये मुझे बता रहे हैं, ये बस अब यही मेरी जिंदगी का आधार होना चाहिए। बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने जो मुझे दिया, यही तो मुझे समझाया था कि जो सिख है उसका पिंड प्राण सिर्फ सतगुरु है। हमारा वजूद, भक्त का वजूद सिर्फ और सिर्फ सतगुरु है। ये सत्संगत जीवन पर्यंत इसका एहसास रहना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो इन सालों का हम जिक्र कर रहे हैं, इन सालों में से जो शिक्षाएं निकल कर आई हैं वो सिर्फ मेरे लिए हैं, उन पर अमल मुझे करना है। बाकी सब चीजें चलती चली जाएंगी, बाकी अपने आप दुरुस्त होता चला जाएगा। वेयर I stand, मैं कहां पर हूं, ये समर्पण की बात, ये सबमिशन की बात, ये भक्तों के शब्द हैं सत्संगत। ये किसी दुनियावी किसी व्यक्ति से नहीं बात की जा रही, जिसकी झोली में ये ज्ञान नहीं है उससे नहीं बात की जा रही, यहाँ समर्पण की बात की जा रही है। ये सिर्फ और सिर्फ भक्तों के ही हिस्से में ये बात आई है। तो आज मुझे इनके आगे यही एक अरदास करनी है, यही प्रार्थना करनी है कि आप लगातार मेरी ज़िंदगी को संवारने में लगे हैं, आप कृपा करें, दया करें, ऐसा बल दें, तौफीक दें कि मैं आपको समझ पाऊं और आपके एहसास अनुसार इस जीवन में हर एक वो काम कर पाऊं जिससे इस जीवन की महक तो बने और जिससे पता चल जाए कि हाँ, ये सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी का शिष्य है। प्यार से कहिए।